नमस्कार दोस्तों, जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण जिला सिर्मौर हिमाचल प्रदीश की तरफ से मैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ और साथ में ही आने वाली जो हमारी दीपावली है उसकी सभी को डेहर सारी सुब कामनाई देता हूँ जैसा कि आज का जो हमारा विश्य है वो है कि किस तरह से दीपावली में बच्चों को पठाके हैं या जो भी जिस तरह की भी बहुत सारा जानमाल का नुकसान जो है वो प्रापरटीज का नुकसान जो है पठाकों से आग लगने के कारण होता है तो हमें उन चीजों से बचने के लिए अपने बच्चों को प्रेडित करना चाहिए उनको अवेर करना चाहिए क्योंकि हमारे बच्चे जो है वो बहुत छोटे बच्चे होते हैं वो इनोसेंट्स हैं उनको इस चीज का कोई बता नहीं होता है तो हमें उन चीजों से बचने के लिए सबसे पहले बचों को अवेर करना होता है या हमारे पास इस तरह के इंस्टुमेंट से इस तरह के कुछ safety precautions हमारे पास रहने चाहिए हमारे पास ताकि हम जब भी दिपावली में पठाकों का यूज़ करते हैं पास जिब भी दिवाली पास दीवाली में होता है तो बडवोगों हो तो इसको कर सकते हैं यहीं ज़दा ज Catholics के लोग हैं वो तो इन आफे इस जैए जो हमें की जाए दिवाली पटाके करना दिदा पख़वनाव करना है तो पनी पटाके करना है पटाके को हाथ में पगड़ गई उसको नहीं जलाना है, उसको पटाक के इसको अपनी आखो को बचाते हुए उन पटाकों को यूज करना है ताकि वह पटा के फटे तो उनके अंदर जो जो करन होते हैं यह जो उनके अंदर जो एक मतरा का मसाला होता है वो उनके आंखों में जाने से बचे और उनको आंखें जो होने से बसके यह उनके जुलसने की बहुत जादा जो अगटनाए जो है वो भारत में होती है तो हमें ज नगसारी प्रापर्टी में अग्जनी की घटनाय, भरों में आग लगती है, पताकों के लिए भोग रिस्यों में वह पताके यूज से होती है। तो हमें जो है अपने बच्चों को इस दिवाली जो है वो सेफटी प्रिकॉशन के साथ जो है वो दिवाली को हमें मनाना है और अगर हो सके सो जादे जाकि इंडियर में जो है इस तरह के डिजास्टर्स जो की मैनमेड़